काते हैं सोंबार के दिन की अश्टमी पड़ने पड़ने कौन से लिए सोंबार के दिन कौन से थी थी जम के बोलो बोलो अश्टमी सोंबार के दिन अगर अश्टमी थी पड़े और उस दिन अगर पांच बेलपत्र भगवान शिब को समरपित पर दे जाए तो व्यक्ति जो सो जिस कामना से जिस मनमान चित्फल के लिए बेल पत्तर चणाता है उसकी वो कामना मातर तीन महिने में पूरी हो जाएं एक बात बहुत सुंदर है ध्यान रखिएगा थुरा से कभी अगर मुका लगे कमें है तो सोंबर्कि अश्तमी पढ़ जाएं क्या पढ़़ जाएं सउंदर की जमके बोलो जरा अश्तमी या तो संबर्कि अश्टमी पढ़द्ग या कि हर महीने शिवरात्री आती है हर महीने आती है या तो सोंबर की अश्टमी पढ़ जाए या फिर सोंबर की शिवरात्री पढ़ जा हर महीने आती है प्रयास करने कहीं से देशी गाय का दूद मिल जाए थोड़ा सा दूद देशी गाय का मिल जाए थोड़ा सा दूद अगर प्राप्त हो जाए बेलपत्री के पत्ते से टूद काटोरी में लेकर मात्र प्राप्ति के पत्र से एक-एक बूंद अगर डूद अगर जादा मिला हो एक चम्मज भी अगर आपको दूद देशी गाय का मिल गया हो और सोंबर की अश्टमी पढ़ जाए या सोंबर की जम के बोलो शिवरातरी पढ़ जाए उसमें केवल अगर देशी गाय का दूद मिल जाए जर्सी गाय का नहीं हो देशी गाय का दूद मिल जाए बेल प अगर शिवलिंग पर दूद समर्पित कर रहे हो शिरी शिवाय नमस तुभ्यम नमस शिवाय या शडाक्षर मंत्र ओम नमस शिवाय या पेतिस अच्छर का मंत्र महमृत्यूंजे मंत्र इसका समर्ण करकर शिवजी पर देशी गाय का दूद समर्पित करकर इस बेल पत्री को अशुक सुंदरी वाली जगा पर अगर आप समर्पित कर देते हैं, फिर आप जिस भी चीज के लिए अपलाई करें, मेरा देव दिदेव महादेव, आपका हाथ पकड़ कर खीच कर आगे बढ़ा ही देवाद करना, कर्म पुरा करना, पढ़ाई अच्छी करना, और समर्पित करना, और देशी गाय का दूद जब देडरे दीरे समर्पित करें, बडे रास्ती से आनंद से धीरे धीरे जब आप समर्पित करेंगे बेलपत्री वही दूद में सनी हुई बेलपत्र अशुक सुंदरी वाली जगा पर उस समय पर डंडी का भाग शिवलिंग की ओर नहीं होना चाहिए उस समय पर डंडी का भाग जहां से पानी बह कर जाता है अशुक सुंदरी की ओर से वहां पर होन चाहिए कारे में सफलता मिलती ही शिव तत्व को धारण की अश्टमी का मतलब आपको इंदोर की कथा में बताया था जिस दिन शंकर और पार्वती के मिलन का दिवस हो और केवल एक माता पार्वती के अकेले मिलन का नहीं चो सट योगनिया तक भगवान शंकर से मिलने के पीला चंदन लगा लें कितना लगाना बीच वाल्या पत्ता है उस पर पीला चंदन जब आपको लगे कि मेरा जीवन बहुत कष्ट मैं अब यह रोग अब यह कष्ट दूर ही नहीं हो रहा अब यह आए दिन अकलिप पर तकलिप बढ़ती जा रही है आए दिन रोग बिमारी पाइसा घर में बच नहीं रहा पहुत कष्ट मैं इसमें लगा वो । चंदन बिल पत्ति की बीचताना है आ AREolutions ओ और पत्ति पर जब चंदन लग जाए लगने के बादि में यह दोनों पत्ति पर लाल चंदन लगा लीजिए इन दोनों पत्ति में जो डंडी का भाग होता है आपको कहा था आपको स्मरण में होगा सायत हमने जब बिलपत्री की महत्वता बताई थी तो बिलपत्री की महत्वता में कहा था ब्रह्मा विष्णु महेश ये तीन है बोला था बीच में ये बड़ी पत्ती से लेकर जो दो पत्तियां होती है इनके बीच में जो जगा बचती है इसमें मापार्वती के चोसट योगनिया मापार्वती अपनी पूर्ण सिध्धी के साथ में जितनी वी देवी के सुरूप में वो माता चोसट योगनिया देवी के सुरूप में यहाँ पर विराजमान होती है दो पत्ती के नीचे से जो डंडी होती है नीचे तक यह पूरी डंडी में 33 कोटी देवी देवताओं विराजमान होते हैं इस पूरी डंडी की आंदर तो यह बीच वाली पत्ती है यह जो बीच वाली पत्ती का जो भाग होता है इस पत्ती के भाग में शहत का प्रियोग करकर यहां पीला चंदन लाल चंदन लाल चंदन शहत का प्रियोग करकर इसी तरह से पकड़कर यह बेल पत्ती की जो डंडी है वो अशुक सुंदरी पर ज चड़ा कर केवल आपकी हिर्दय की बात कहकर देवदी देव महादेव से कोई भी शिवजी का मंत्र पंचाप्छत नमस्षिवाय शडाप्छत ओम नमस्षिवाय श्रीशिवाय नमस्थुभ्यम या महमृत्यूंजे मंत्र जो शिव का मंत्र हो आपके पास में उसको बोलते वे देवदी देव महादेव को धीरे धीरे जल की धार चड़ाना प्रारम करो जल की धार जब पून होने लगे उसमें थोड़ा जल बचे तब अशुक सुंदरी पर चो तुमने बिलपत्र चड़ाईए वहां उस जल धार को चड़ाई यह प्रयोग आपको केवल सोमबार क अश्टमी पढ़ने पर ही करना है कौन से दिन करेंगे जम के बोली जरा सोमबार की अश्टमी पढ़ने पर यह प्रयोग करें और जल चड़ा कर बाबा से विंती करकर उसी बेलपत्र को वापिस उठाकर कहीं जलाश्य में या किसी पेड़ के नीचे विसरजन कर दें और ए जिसके शरीर में सफेद चमडी कड़ने लगती है चर्मरोग हो जाता है या चेहरे पर आग के पास में पूरा कालब पना जाता है उसको हमेंसा याद रखना है लाल चंदन का लेपन पीपल के पत्ते पर करिए काई पर करना है? पीपल के पत्ते पर लाल चंदन का लेपन करिए लेपन करकर सोंबार की अश्टिमी के दिन उसको लेपन करकर वापिस निकाल कर शंकर भगवान पर उसका धीरे धीरे त्रिकुंड बनाकर लेपन करना प्रारम करिए जब आप त्रिकुंड बनाकर लेपन करना प्रारम करें उ थोड़ी थोड़ी मात्रा में करना प्रारम करें पानी के साथ मिलाकर परंतु उस चंदन को केवल 6-7 दिन में प्रयोक करियेगा जादा नहीं दीरे दीरे चमडी परंतु उसको सुंबर के श्टिमी के दिन सिद्ध करकर बनाना है उसको सुंबर के श्टिमी के दिन चड़ाना श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमस्षिवाय या पंचाच्छर मंत्र या महामर्त्यूंजे मंत्र जो आपको आता हो शिवजी का जो नाम आपको याद हो उसको बोलकर चड़ा उसको लिया फिर उसको अपने शरीर पर लगाना प्रारम करो उसका फल आपको 15 दिन के अं दर्शको अगर आपकी कोई विशेस मनोकामना है तो बसंद पंचमी के दिन जो भी बेगती महादेव के मंदिर में एक लोटा जल चड़ाता है अगर जल के साथ सर्शो का फूर चड़ा दे तो उसकी मनोकामना अवस्य पूरी हो जाती है इसी के साथ स्री सिवाय नमस्तुब्या हरहर महादेव घरगर महादेव